हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं जियो फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड के बारे में, यानी कि JFSL के बारे में। बेसिकली जियो फाइनेंशियल्स के बिजनेस से लेकर एक बड़ी अपडेट निकल के आई है और उस अपडेट से अगर आप देखोगे तो इस सेक्टर के जितने भी स्टॉक्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रेशर में नज़र आए फ्राइडे के दिन। तो क्या इस न्यूज़ का इम्पैक्ट जियो पर सबसे ज़्यादा पड़ेगा, क्योंकि जियो ने अभी डिफरेंट सेगमेंट में रिसेंटली ही एंट्री ली है, तो जो ऑलरेडी मार्केट में प्लेयर हैं उन पर उतना ज़्यादा इम्पैक्ट ना पड़कर जियो पर उतना ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा या फिर नहीं, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखना। दो ऐसे स्टॉक के बारे में भी बात होगी जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शन दिखाने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिए। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जल्दी से एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन का आंसर बताइए। कल है इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का फाइनल, तो आपके अकॉर्डिंग इंडिया को पहले बैटिंग करनी चाहिए या फिर बॉलिंग करनी चाहिए सो that जो चांसेस ऑफ विनिंग है वो बढ़ जाएं? कमेंट में आप अपने ओपिनियन जरूर शेयर करिए। अब जियो का अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे 2.71% के आसपास का नेगेटिव मूवमेंट देखने को मिला था फ्राइडे के दिन, और शेयर 220 यानी कि 220 के आसपास क्लोजिंग देते हुए नजर आया था। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक खबर निकल के आई थी, तो इस पर्टिकुलर सेक्टर में यानी कि बैंकिंग सेक्टर और एनबीएफसी सेक्टर, इनमें जितने भी कंपनीज थी उन सब में प्रेशर देखने को मिला, इवन बड़ी-बड़ी गिरावट भी देखने को मिली। वो न्यूज़ तो मैं आपको यहाँ पे बता ही दूंगा, लेकिन साथ के साथ अगर आप देखो तो जो जियो है उसमें भी आपको एक अच्छी खासी गिरावट ही देखने को मिली। और अगर मैं आपको यहाँ पे अब एक जो डेटा है वो दिखाऊं, जो कि मैं मोस्टली जब जियो की बात करता हूँ तो आपको बताता हूँ, क्योंकि वो एक इंटरेस्टिंग सा डेटा है। अदरवाइज़ आज जो यहाँ पे 2.71% की गिरावट देखने को मिल रही है, हो सकता है वो ज़्यादा देखने को मिलती अगर ये डेटा ऐसा नहीं होता तो। आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि 17 नवंबर तक का डेटा आपके सामने रखा हुआ है, जिसमें जो वॉल्यूम आ रहा है और जो डिलीवरी परसेंटेज है वो डिलीवरी परसेंटेज बहुत ज़्यादा है, यानी कि एक अच्छा खासा पोर्टफोलियो में एलोकेशन लोग कर रहे हैं। अगर आप जियो की बात करते हो तो 67.8, 57%, 67%, 55.5%, 72%, 58%, 70% और 8 नवंबर को तो 78% की डिलीवरी परसेंटेज है। आप समझ रहे हो कि किस अकॉर्डिंग यहाँ पे डिलीवरी बेसिस पे कारोबार हो रहा है। तो ये एक आने वाले टाइम में भी मजबूती देगा ओवरऑल शेयर के परफॉर्मेंस के लिए। ये बात हो गई स्टॉक स्पेसिफिक। मैं आपको यहाँ पे एक न्यूज़ दिखाता हूँ। न्यूज़ सामने रख दी है, RBI tightening of unsecured loans, bank may need 84,000 crore excess capital. यानी कि एक खबर निकल के आई जिसमें आरबीआई ने एक अच्छा खासा रेस्ट्रिक्शन लगा दिया है। आप जो पर्सनल लोन लेते हो, जो भी लोग लेते होंगे, और जो बैंक्स या एनबीएफसी जो पर्सनल लोन प्रोवाइड कराती है, उस पर आरबीआई ने कुछ टाइटनिंग कर दी है। यानी कि अब इतनी ईजिली आपको पर्सनल लोन नहीं दिया जाएगा। क्योंकि कुछ दिनों पहले जब येस बैंक के क्वार्टर टू के नंबर्स आए थे तब मैंने आपको एक रिपोर्ट दिखाई थी, और वो रिपोर्ट मैंने उस टाइम पे बोला था कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है। उसमें क्या डिस्कशन हुआ था कि आरबीआई ने बोला था जो रिटेल लोन है, जो रिटेल लोन बुक है स्पेसिफिकली, मोस्टली बड़ी-बड़ी जो प्राइवेट बैंक्स हैं उनके लिए भी, उनको अब उस पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि कॉर्पोरेट से ज़्यादा डिफ़ॉल्ट इस जगह पर हो रहे हैं। और वही पर्सनल लोन के मामले में भी किया गया है कि पहले पर्सनल लोन जो है वो अनसिक्योर्ड दिए जाते थे, कोई भी कोलेटरल वगैरह नहीं ली जाती थी, जिस वजह से चांसेस ऑफ डिफ़ॉल्ट बहुत ज़्यादा इंक्रीज होते थे। लेकिन अब आरबीआई ने इसको बढ़ा दिया है, रेस्ट्रिक्शंस बढ़ा दिए। तो इसी वजह से अब यहाँ पे जो बैंक्स हैं उनको करीबन करीबन चौरासी हज़ार करोड़ की और ज़्यादा कैपिटल की रिक्वायरमेंट रहने वाली है। आगे आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि जो बैंकिंग इंडस्ट्री है उसको लगभग चौरासी हज़ार करोड़ की एक्सेस कैपिटल की रिक्वायरमेंट पड़ सकती है, या फिर आप बोल सकते हो पाँच परसेंट का इंक्रीमेंट आपको देखने को मिल सकता है over 15.2 lakh crore capital requirement following the Reserve Bank of India's decision to increase the risk weight on exposure of banks to the consumer credit, credit card, receivables and non-banking finance companies. ठीक है, तो यहाँ पे अब थोड़ी सी दिक्कत जो है वो इस पर्टिकुलर सेक्टर में बढ़ते हुए नज़र आ रही है। आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि जो पर्सनल लोन्स हैं वो अब कॉस्टलियर भी हो सकते हैं। जो मैंने आपको बताया था ना कि अनसिक्योर्ड जो लोन्स हैं तो उस पर चीज़ें थोड़ी सी अब कर दी हैं, टाइट कर दी हैं, तो अब जो पर्सनल लोन्स हैं वो आपको कॉस्टली होते हुए नज़र आ सकते हैं। तो पहले जितना ईजिली आपको यहाँ पर चीज़ें अब हो रही थी वो शायद अब उतनी ज़्यादा ना हो, या फिर जहाँ पे आप दस हज़ार रुपये पे कर रहे थे उसकी जगह आप ग्यारह हज़ार या बारह हज़ार रुपये पे करने पड़ जाएँ। ठीक है, तो ऐसा कुछ आपको अब देखने को मिल सकता है। तो इस सेगमेंट में अगर आप देखते हो तो इस डिसीज़न की वजह से काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिल गई। बजाज फाइनेंस में भी आपको गिरावट देखने को मिली, H D F C bank, I C I C I bank, Axis bank, हर जगह आपको फ्राइडे के दिन इस डिसीजन के बाद काफ़ी बड़ा जो है वो देखने को मिला डाउनफॉल। तो इसी वजह से आपको यहाँ पर जियो फाइनेंशियल्स में भी डाउनफॉल देखने को मिल गया, क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखो तो इन्होंने भी ऑलरेडी इन सेक्टर में एंट्री ले ली है। और जब एंट्री ली थी तब अगर आप देखोगे तो बजाज फाइनेंस के जो डायरेक्टर थे उन्होंने भी एक बड़ा बयान दिया था कि जो है वो ओपन मार्केट है, तो इसलिए जियो के लिए उतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी और हमारे कंपटीशन बढ़ने से भी हमें भी उतनी ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होगी। तो अगर आप यहाँ पे देखते हो तो मेरे अकॉर्डिंग भी जियो में इस डिसीजन की वजह से इम्पैक्ट तो पड़ेगा, लेकिन उतना बड़ा इम्पैक्ट नहीं पड़ने वाला। तो ये अभी कुछ खबर निकल के आ रही है जियो से रिलेटेड जो कि मैंने आपके साथ शेयर की है। अब बात कर लेते हैं कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि आपको corporate action in the form of dividend and bonus दिखाने वाले हैं। पहला स्टॉक है एवेंटेल लिमिटेड। तीन सौ बयालीस रुपये का छोटा सा स्टॉक है जिसमें आज के दिन थोड़ी सी गिरावट जरूर देखने को मिली, लेकिन ये शेयर है वो यहाँ पे आपको बोनस देने वाला है टू रेशियो वन का, और 24 नवंबर आपको यहाँ पे इसकी एक्स डेट नज़र आती है, यानी कि आपके पास अभी टाइम है। अगर आपको शेयर अच्छा लगता है अपनी एनालिसिस अपनी रिसर्च करने के बाद तो आप इसको देख सकते हो, अदरवाइज आप यहाँ पे इसको इग्नोर भी कर सकते हो। फिर दूसरा स्टॉक निकल के आता है जो कि आपको डिविडेंड देने वाला है और कंपनी का नाम है ईसैब इंडिया लिमिटेड। थोड़ा सा महंगी साइड पर शेयर जरूर है, पाँच हज़ार नौ सौ तिरपन रुपये पर आज इसकी क्लोजिंग है, लेकिन यहाँ पे आपको जो डिविडेंड है वो मिलने वाला है बत्तीस रुपये, थर्टी टू रुपीज़ पर शेयर का। जिस अकॉर्डिंग प्राइस है उस अकॉर्डिंग डिविडेंड भी यहाँ पे मिल रहा है। चौबीस नवंबर इसकी भी डेट निकल के आती है, तो 24 नवंबर आप याद रख सकते हो। काफ़ी अच्छे खासे कॉर्पोरेट एक्शन मार्केट में देखने को मिलेंगे। बाकी सुजलॉन का सिनेरियो मैंने आपको बता दिया। यस बैंक में भी आज बड़ी तेजी थी, वो मैंने वीडियो के थ्रू बताया है, वो आप जरूर जाके देखना। और आईआरएफसी और पूरे रेलवे सेक्टर में आज गजब की रैली आई है, 19% तक का मूवमेंट है, तो उस पहली वीडियो में आप जाके देख सकते हो कि क्या रीज़न है और क्या कुछ यहाँ से आगे हो सकता है। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।